मुझे बुलाया था सुबह ग्यारा बजे और ग्यारा बजे से साड़े आठ बजे तक लगबग उन्होंने पूछता चाहिए साड़े नौ घंटे सबसे पहले मैं CBI के सभी Officers का शुक्रियादा करना चाहता हूँ उन्होंने बहुत अच्छे माहौल में सोहार्दबून माहौल में पूरी इज्जत के साथ उन्होंने अपने प्रश्न पूछे तो उनकी जो भी कर्टसीज है उसके लिए मैं उनका शुक्रियादा करना चाहता जितने प्रश्न उन्होंने पूछे उन सब के मैंने जवाब दिये जैसा मैंने सुबह भी बोला था कि हमारे पस कुछ छुपाने को नहीं है और ये पूरा का पूरा कथित एलेजड शराब घोटाला जूट है फरजी है और गंदी राजनीती से प्रेरित है आम आदमी पार पाटी है इमानदारी कटर इमानदारी हमारी बेसिक आइडेलोजी है और किसी भी हालत में हम मर जाएंगे मिट जाएंगे लेकिन अपनी इमानदारी के साथ कभी कॉंप्रमाईस नहीं करेंगे और यही कारण है कि वह जबर्दस्ति हमारे उपर कीचिड भीघन चाहते हैं और दूसरा कारण है कि दिल्ली के अंदर जो अच्छे काम हो रहे हैं और पंजाब के अंदर अच्छे काम होने चालू हैं, यह वो काम नहीं करते हैं, यह अच्छे स्कूल नहीं बना सकते हैं, तीस साल में इन से गुजरात में एक स्कूल नहीं बना, मध्यपरदेश में एक स नहीं तो लोग इन से पूछते हैं अब जब आमाद्मी पार्टी ने किया तो तुमने क्यों नहीं किया लेकिन अब लोगों ने देख लिया कि 75 साल में जो काम नहीं हुए दिली में वो काम होने शुरू हो गए और अब इसी बात की चर्चा पूरे देश के अंदर हो रही है आमाद्मी पार्टी बहुत तेजी सी पूरे देश में फैल रही है पहले दिली में सरकार बनी फिर पंजाब में सरकार बनी अब नाशनल पार्टी बन गई आमाद्मी पार्टी जगे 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 जा रही है सब कुछ पूछा उन लोगोंने ये नीती शुरू कैसे हुई ये आपने कहां से शुरू किया क्यों शुरू किया वहां से लेके अंत तक सारा आप ये मान के चलो कि 2020 से लेके और अभी तक कि जितनी डवलपमेंट्स हैं सब के ऊपर लगबग 56 कुश्चिंज उन्होंने मालो से आपको क्या लगा कि इस डिजियाई के पास क्या अधार है और क्या आपको आगे भी बुलाने के लिए उन्होंने कहा है ऐसा मुझे कोई इंडिकेट नहीं किया कि वो आगे बुलाएंगे और मेरा अपना मानना है कि पूरा का पूरा केस जो है वो सब कुछ फरजी ह सब कुछ फरजी है इतना सा भी सबूत या इतना सा भी एविडेंस उनके पास नहीं है ये कहने के लिए कि आम आदमी पार्टी ने कुछ गलत किया है हमारी सरकार ने कुछ गलत किया पर्फरेंस पर्फरेंस करना हम लोगों का अधिकार है हम किसी को कोई गलत नहीं कर रहे थे मुझे खुशी है कि अब दीरे दीरे चौड़ रहे हैं कि इस तरीके से मनमाने तरीके ने सेशन नहीं बुला सकते हैं कि इस तरीके से मनमाने तरीके ने सेशन बुला रहे हैं कि इसे कौन से नहीं हमके खिलाफ है कल सदन होगा बिलकुल होगा कौन से नहीं हमके खिलाफ है कैबिने ने प्रस्ताव पारित किया है लगी से त साथ थोड़ा सा समविधान थोड़े से रूल्स थोड़े से काईदे और पढ़ लें मैंने बार-बार कहा है कि कोई ऐसा एडवाइजर रख लें जिसको थोड़ी समविधान की जानकारी हो कोई ऐसा एडवाइजर रख लें जिसको थोड़ी कानून काईदे की जानकारी हो त झाल